Hello friends, welcome back to my channel. मैं खुशी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और आशा करती हूँ मेरे सभी दोस्त, मेरे सभी भाई बहन बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ अपनी वीडियो शुरू करती हूँ फ्रेंड्स। तो मेरा टॉपिक आज कोई फ्लावरिंग प्लांट या फिर कोई ऐसे प्लांट के बारे में नहीं, मैं आज बात करूँगी। ये जो देख रहे हो आप, इसको मैं उठाने वाली हूँ, तो इससे सोचा इसकी आपके साथ ये वीडियो मैं शेयर कर लूँ। तो इसका नाम है bhringraj, ठीक है। तो bhringraj के बारे में लगभग आप सभी को पता है कि ये कितनी आ, इसकी बेनिफिट्स क्या है। बहुत ही अच्छी प्लांट है और जो कि इसकी जो शैम्पू मिलती है, साबुन मिलती है हेयर के लिए, स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छी है। ये एक बहुत ही अपने आप में एक बहुत ही मेडिसिनल गुणों से भरपूर एक पौधा है और जिसको हम बहुत सारे लोग पहचानते भी नहीं हैं। तो आ, क्या होता है ना, आ, सभी आ, जो आ, रोगों की जो इलाज है ईश्वर हमें नेचर के ऊपर दे रखती है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उसको नहीं पहचानते। अगर हम इसको पहचान लें सही तरीके से और इसका यूजेस जान लें तो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत ही हम इसकी जो नेचर की बेनिफिट्स हम ले सकते हैं। तो इसको मैं अभी उठाने वाली थी, तो सोचा ये वीडियो मैं बना लूँ, क्योंकि फ्रेंड्स इसको आज मैं hair pack लगाऊंगी, इसकी hair pack लगाऊंगी। तो पहले आती हूँ इसके फ़ायदे के बारे में। तो bhringraj क्या है? bhringraj आपकी हेयर के लिए, अगर आपकी हेयर लॉस हो रही हो, आपकी hairfall हो रही हो, आपकी स्कैल्प पे बहुत dandruff है, स्कैल्प पे बहुत सारी, कभी-कभी क्या होता है, बहुत सारी बैक्टीरिया के भी अटैक होती है जो हम नहीं देखते, जिनको आप स्कैल्प के अंदर ही वो बैक्टीरियाज रहते हैं। तो इसीलिए ये जो bhringraj है इसका पैक बहुत ही बेनिफिट्स देती है। इसको आप क्या करोगे, इसको उठाकर आप पाउडर बना के, इसकी पत्तियों को सुखाकर आप पाउडर बना के हर हफ्ते दो दिन दे सकते हो अपने स्कैल्प पे, अपनी पूरी बालों पे भी दे सकते हो, इसकी ऑयल बना के भी आप दे सकते हो। तो आती हूँ इसकी इसकी आप पैक कैसे बनाओगे, hair pack. तो इसके लिए कुछ भी नहीं करना है, आप इस इन पत्तियों को तोड़ के आप तोड़ लो, तोड़ के इसको आप पेस्ट बना लो, उसके साथ एलोवेरा मिक्स करो, उसके बाद आप अपने बालों पे लगा लो, ठीक है। तो आपके बाल अगर हफ्ते में आप दो बार लगाओगे, मुझे भी बहुत hairfall की प्रॉब्लम थी, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम थी, लेकिन अभी कुछ ठीक हो गई है। लेकिन फ्रेंड्स ये नेचुरल चीज़ें हैं तो एक दिन में तो ठीक नहीं होगी। इसका रिज़ल्ट पाने के लिए आपको लगभग ये दो तीन महीने या फिर एक महीने में ही आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा। मुझे तो एक महीने के अंदर ही रिज़ल्ट मिल गया, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। और अगर आप चाहो पैक नहीं, आप हमेशा ही इसको यूज़ करना चाहते हो या फिर हर रोज़ ही, तो इसकी आप ऑयल बना लो। इसको आप ऑयल में डाल के कोई भी वर्जिन कोकोनट ऑयल हो या फिर आप जो ऑयल आप देते हो अपने बालों पे, उस पर आप इस पत्तियों को, इसकी पत्तियों को, फूलों को दे के आप इसको एकदम अच्छी तरीके से उबाल लो, छान के फिर आप स्टोर करके रख सकते हो। तो इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। फ्रेंड्स, मार्केट में ना बहुत सारी ऐसे शैम्पूज़ मिलती है, bhringraj शैम्पूज़ मिलती है, ऑयल मिलती है, लेकिन मेरे ख्याल से अगर आप नेचुरली दोगे, नेचुरली आपके पास होगे, उसको एकदम डायरेक्ट ही दोगे तो उसका फ़ायदा ज़्यादा है, क्योंकि bhringraj साबुन बोलो, शैम्पू बोलो, थोड़ा सा तो केमिकल होता ही होता है। तो मैं तो कोशिश करती हूँ ऐसे नेचुरल एकदम ही डायरेक्ट देने की, और आप भी ऐसा कर सकते हो, इस तरीके से आप इसको बना सकते हो। तो अभी आती हूँ इसको आप कैसे लगा सकते हो, इसको आप कैसे पहचान सकते हो। तो फ्रेंड्स देखो, ये छोटी छोटी पत्तियों वाली है, इसकी जो स्टेम है ये ऐसे ब्राउन कलर की है और इस पर इतनी छोटी छोटी देखो ये छोटी छोटी फ्लावर होती है। bhringraj की दो तीन तरह की bhringraj है, ठीक है, दो तरह की शायद bhringraj है। तो मेरे पास ये येलो वाला जो वाइट वाला फ्लावर है ये वाला है, और ये सूख के छोटे छोटे बीज होते हैं, तो मैं इन बीजों को भी कलेक्ट करके रख देती हूँ। जब भी मेरे पास ख़त्म हो जाए bhringraj तो मैं इसको जब भी तोड़ूंगी तो इसकी शीट को मैं दूसरी जगह पर मैं रख दूँगी, तो अपने आप ही उठ जाएगा। बहुत ही इजी टू grow plant है। मैंने इस प्लांट को लाई थी जब मैं मॉर्निंग वॉक के लिए गई थी, तो खेत के पास से ये हो रखा था। इसका मतलब है कि ये जो bhringraj है ये ठंडी जगह पसंद करती है, जहाँ थोड़ी सी ठंडी हो, थोड़ी सी मॉइस्ट मिट्टी हो, वहाँ पसंद इसको लगाना चाहिए, ठीक है। इसको cutting से grow करना बहुत ही ईजी है, क्योंकि मैंने इसको थोड़ी छोटी छोटी चार पांच cuttings मैंने लाई थी, तोड़ के ले आई थी खेत के पास से, तो आके मैंने इसको लगा दिया था, तो अच्छी तरीके से चल रही है। वो भी दूसरे पॉट में ही लगाया था, अच्छे तरीके से चल रही है। देखो आप, इस पर भी मिलीबग का अटैक हो गया, अरे बाप रे। तो आप जब भी आ, कोई लीव्स या फिर कुछ भी ऐसे यूज़ करोगे, अच्छे तरीके से पत्तियों को धो लेना, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है छोटे-छोटे इंसेक्ट भी रहते हैं, ठीक है। तो धो लेना आप अच्छी तरीके से धो के उसके बाद ही यूज़ करना। तो इस तरीके से आप इसको लगा सकते हो, बहुत ही इजी है। और आप इसको किसी भी थैले में, जो प्लास्टिक की बोरी आती है वहाँ लगा सकते हो, आप किसी भी पॉट की साइड से आप इसको लगा लगा सकते हो। इसकी बीज को अगर आप इसकी कटिंग सब लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। जब इस पर फ्लावरिंग हो जाए तो आप इसकी बीज को क्या करोगे, अपने पास इसको स्टोर कर लोगे। तो क्या होता है स्टोर करने से इसकी बीज जो है, इसकी बीज जो आप यहाँ वहाँ ऐसे लगा दो, सो सभी पॉटों में इसको फेंक दो तो अच्छी तरीके से ये प्लांट हो जाएगी। तो इसको आप ऐसी मिट्टी पे लगाओ जैसे कि मिट्टी पे मॉइस्ट रहे, ठीक है। मैं तो ऐसे नॉर्मल गार्डनिंग सॉइल बालू मिट्टी मिला के इसको मैंने लगा दिया था।
और कुछ कुछ पॉट्स के साइड से भी मैंने इसको लगा रखी है, तो अच्छी तरीके से grow कर रही है। तो इसको आप कोशिश करना उसको, इसको ना एकदम डायरेक्ट सनलाइट में मत लगाओ। इसको अगर आप जो हम रोज़ प्लास्टिक की बैग्स यूज़ करते हैं उस पर भी आप लगा सकते हो, छोटे छोटे बॉटल्स भी आप लगा सकते हो, कहीं भी आप लगा दो अच्छी तरीके से grow करती है। सिर्फ एक बात का ध्यान रखना कि इस पर ना एकदम बहुत ज़्यादा धूप ना पड़े, सनलाइट बहुत ज़्यादा ना पड़े, इस बात का आप ध्यान रखना। तो धूप पड़ने से क्या होता है, इसकी जो लीव्स है वो जल जाती है, ठीक है, तो प्लांट्स भी धीरे धीरे मर जाता है। तो इसको आप ऐसी जगह, थोड़ी सी ठंडी जगह, जैसे कि उस पर एकदम डायरेक्ट सनलाइट ना पड़ती हो लेकिन सनलाइट इनडायरेक्ट पड़ती हो, ऐसी जगह पे आप इसको रखो तो ये प्लांट अच्छी तरीके से grow करती है। और फिर इसकी जो मिट्टी है वो थोड़ी सी सौगी रहे तो अच्छा होता है, क्योंकि खेत के पास क्या होता है आपको पता है, खेत के पास ये बहुत सारी हो रखी होती है, क्योंकि खेत के पास ठंडी होती है और खेत के पास बहुत जो मिट्टी है उसकी मिट्टी एकदम सौगी सौगी रहती है, तो उस जगह पे ये अच्छी होती है। तो आप भी अगर बोरी पे लगाते हो, पॉट पे लगाते हो, जहाँ भी लगाते हो, कोशिश करना कि इसकी मिट्टी को आप थोड़ा सा मॉइस्ट रखो। मॉइस्ट रखने से क्या होता है, ये प्लांट अपने आप को बहुत ज़्यादा तरीके से grow करती है और अच्छी तरीके से ये प्लांट चलती है। <clears throat> तो इस तरीके से आप इसको लगा सकते हो। इसको कोई भी फर्टिलाइजिंग की कोई ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ मिट्टी पे लगा दो, अच्छी तरीके से चलती है। इसको फर्टिलाइजिंग तो मैं बिल्कुल भी नहीं देती। अभी मैं ये जो आ, ये जो स्टेम है इस सभी को मैं तोड़ दूंगी क्योंकि मुझे hair pack बनाना है, ठीक है। तो इन सभी को तोड़ के जो भी मुझे चाहिए, देखो देखो मैंने इसको तोड़ दिया है। इसकी बीज अगर शीड हो तो शीड को मैं कलेक्ट करके रख दूंगी, बाकी को मैं ऐसे मिक्सी पे एलोवेरा के साथ और जो गुड़हल की पत्ती होती है, रेड जो रेड गुड़हल होती है, रेड हाइबिस्कस होती है, उसकी लीव्स भी इसके साथ अगर आप इसकी पेस्ट बना के अपने बालों पे लगाओ तो बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी हेयर ग्रोथ होती है, hairfall जो होती है वो रुक जाती है, आपकी हेयर थिक होती है और कभी भी आपकी जो हेयर की जो प्रॉब्लम होती है, स्कैल्प में जो dandruff की प्रॉब्लम होती है, वो सब ख़त्म हो जाती है। तो इसको आप, इसकी पैक आप यूज़ कर सकते हो। और मैं हमेशा ये कहती हूँ कि आप जितना हो सके, चाहे प्लांट के लिए चाहे अपने खुद के लिए, आप अपना नेचुरल चीज़ से जितना आपको फ़ायदा देगा, नुकसान से ज़्यादा फ़ायदा ही देगा, तो यू कोशिश करना नेचुरल चीज़ें ही देने की। तो इस तरीके से आप bhringraj का इस्तेमाल अगर आप करोगे अपने बालों पे तो अच्छी तरीके से आपके बाल भी बहुत लंबे हो जाएंगे, घना हो जाएगा, काला भी हो जाएगा। जिनके बाल सफ़ेद होने लगे लगे हैं, जिनके छोटे कुछ कुछ बाल सफ़ेद होने लगे हैं, वो भी एकदम समय से पहले वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो, इसका पैक यूज़ कर सकते हो। तो धीरे धीरे आपके बाल एकदम काले होने लगेंगे, तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो। अभी आती हूँ इसके इस्तेमाल स्किन पे आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। तो स्किन के लिए भी ये एक वरदान है, क्योंकि आयुर्वेद में इसका भी प्रयोग है स्किन के लिए। अगर आपके स्किन पे कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम हो, जैसे कि खुजली होती है, रैशेस होती है, या फिर कोई भी इन्फेक्शन होती है तो इसकी पेस्ट बना के, इसका लेप बना के अगर आप लगाओ तो ख़त्म हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है। तो इससे अगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो भी कोई बात नहीं, लेकिन कोई नुकसान नहीं होता, इसका गारंटी मैं लेती हूँ। तो इसको आप स्किन पे भी लगा सकते हो। तो इसको ऐसे लगाने से आपकी जो स्किन की प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, अगर किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। और इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। ऐसे ही अच्छे अच्छे प्लांट्स अपने चारों तरफ लगाइए। ये बिल्कुल भी फ्री था, मैंने इसको ऐसे उठा के ले आई। मॉर्निंग वॉक पे जाते वक्त मैंने इसको तोड़ के लेके आई। ऐसा आप भी कर सकते हो, उठा के ले आ सकते हो कहीं से भी। कुछ भी प्लांट जो आपके लिए अच्छा हो आप इसको लगा सकते हो। अपने चारों तरफ ग्रीन भी बना होगा और आपको फ़ायदा भी होगा। इसी बात के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करती हूँ। मेरी वीडियोस को देखने के लिए अब सभी दोस्तों का, सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए। Thank you.